जग में घोर अंधेरावारी तन में तम का भंडारा संगर जी बाबा जी ने आज सोलन में सस्टंग फरमाया है हमेशा की तरह बाबा जी ने आज भी सस्टंग में बहुत अच्छी बातें बताई है बाबा जी आज स्टेज पर दस बजे से कुछ मिनट पहले आ गए थे हमेशा की तरह सस्टंग शुरू होने से पहले शबत पड़े जा रहे थे संगर जी बाबा जी ने आज जग में घोर अंधेरा भारी शबत पर सस्टंग फरमाया है जो की हजूर स्वामी जी महराजी की बानी है बाबा जी ने आज भी शबत की एक एक तुक को लेकर अच्छे से समझाया है की कैसे माया रूपी जाल ने इस संसार के जीवों को जकड़ा हुआ है जीव अजान भया परदेशी देश बिसर गया निजसारा स्वामी जी महराज हम को परदेशी कहकर बियान करते हैं क्यूंकि ये हमारा असली देश नहीं है हम यहां पर सिरफ अपने करमों की वज़ा से फसे हुए हैं पता नहीं हमें कितने जनम हो गए हैं ऐसे ही भड़कते हुए और दुक सहते हुए सत्संग में अक्सर फरमाया जाता है कि इस दुनिया में 84 लाक जूनिया हैं लेकिन मुक्ती पाने का हक सिरफ इनसान को दिया गया है इसलिए हम तो अंदाजा ही नहीं लगा सकते कि मालिक ने हमें इनसान का यामा बख्ष कर हम पर कितनी दया महर की है लेकिन हम अपने आपको दुनियावी शाओं के साथ इतना जोड लेते हैं कि हम मालिको ही भूल कर बैठ जाते हैं हम ये भूल जाते हैं कि मौत दरवजा खटकटा रही है मौत के वक्षत बजन सिमन के इलावा और किसी भी चीज़ ने काम नहीं आना है और ना ही कोई और चीज़ मौत के बाद हमारे साथ जाएगी संगर जी इसलिए स्वामी जी महाराज इस शबद के जरीए हमारा ध्यान बजन सिमन के साथ जो उनने की कोशिश कर रही है फिर आगे एक तुकाती है फोकड धरम पकड कर जूजे बूजे ना शबद जुगत पारा भाव की जब तक हम किसी पूरण गुरु की बताई हुई जुकती के अनुसार अपना ध्यान अंतर मुख करके अपने आपको उस शबद के साथ नहीं जोडते तब तक हमें मुकती नहीं मिल सकती हम और जितने मर्जी भक्ती के सादन अपना ले लेकिन हमें मुकती नहें मिलेगी हम परमात्मा को पाने के लिए पता नहीं क्या क्या करते हैं कितना अपने आपको कष्ट देते हैं लेकिन अपने आपको उस शबद के साथ जोडने की कोशिश नहीं करते इस शबद में आगे एक तुकाती है वेद शास्तर सिम्रत और पुराना पढ़ पढ़ सब पंड़त हारा भाव की हम अपनी गरंत पोथियों को पढ़ते जरूर है लेकिन उन पर अमल नहीं करते पढ़ने से हमें केवल ग्यान मिलता है लेकिन जो असल सोजी है वो सिरफ अमल करने पर ही मिलेगी इन गरंत पोथियों को पढ़ने से हमारा महौल बनता है पर मात्मा को पाने के लिए प्यार पैदा होता है लेकिन जब तक हम अमल नहीं करेंगे तब तक हमें कुछ हांसल नहीं हो सकता फिर आखरी तकों में स्वामी जी महाराज समझा रहे हैं कि बिन सत्गुर और बिना शबद सुरत कोई न उत्रे भव पारा भाव की बिना पूरन गुरु और शबद की कमाई के वगैर हम इस भव सागर को पार नहीं कर सकते अगर हमें मुक्ति चाहिए तो पूरन गुरु की बताई हुई जुक्ति के अनुसार हमें अपने आपको शबद के साथ जोड़ना है और तब जाकर हमारा मन गुरु की भगती में लगेगा साथ संगर जी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें हम ऐसी ही अपडेट्स आपके लिए लेकर आते रहेंगे